हेलो फ्रेंज, आज सुदोत के देखा बाहर, तो मौसम बारिश वाला तो नहीं लग रहा था आज नीर के टिफिन बॉक्स में मैंने रखा था पोहा, आलू, मुंफली डाल के और उसके अंदर मैंने बोखोट सारा कड़ी पता डाल दिया था और साथ ही में फ्रूट में मैंने कुछ चेरीज भी रख दी थी नीर का ब्रेकफास्ट पैक किया और वो चला गया स्कूल और पीछे से मैंने कुछ वेजीज मंगवा रख की थी वो दो दी आज मुझे ब्रेकफास्ट में बनानी थी बिंडी और लंच के लिए मुझे बनाना था पुलाओ जल्दी से मैंने नीबू पानी पिया रेडी होके मैं वॉक करने चलीगी आज मैं सोसाइटी से बारी चलीगी थी वॉक करने के लिए रात को शाइट काफी बारीश होई थी तो पूरा सोसाइटी का वॉकिंग एरिया स्लिपरी हो रखा था एराउंड 4000 स्टेप से आज मैं कम्प्लीट कर पए थोड़ा लेट हो रहा था और आके मैंने भिंडी को अच्छे से सुखा दी और फटा फट से भिंडी बना दी और लंच पैक करके अपने हस्बेन को दिया वो ऑफिस के लिए निकली और मैं भी फटा फट से रेडी हो गई ऑफिस अपना स्टार्ट किया और साथ साथ ब्रेकफस्ट कर लिया आफिस के काम से मैंने लंच प्रेक लिया और उसमें मैंने बनाना था मिक्स वेच पुलाओ और बीन्स मैंने ओडर करी थी और उसकी जगह उन्होंने डेलीवर कर दिया गवार की फली बीन्स लेने जाने का में पस बिल्कुर टाइम नी था और मैंने एक्सपेरिमेंट किया और गवार की फली ही मैंने पुलाओ में डाल दी और ट्रस्ट मी बहुत ही टेस्टी बना था पुलाओ नीर को मैं स्कूल से पिक करने चले गी और आके हम दोनों ने मिलके अपना लंच कर लिया यमी यमी सब पुलाओ शाम को नहीं योगा क्लास करके आया में हजबन भी आय चुके तो आफिस से और हमने पी टेस्टी सी अधरक वली चाहे नीर का करकर एक्जाम पोस्पोन हो गया तर कोई हुंवक भी ने मिला था तो बस उसने मांगी पढ़ाई से ब्रेक जो कि मैंने अलाओ कर दिया और उसकी मस्ती चाली होगी बस ऐसी रहा क्रेजी सा दिन